Hi guys and welcome back to the channel DeepakYadavEducation. Welcome to the daily current affairs of 10th of November 2021. तो गाइस आज है तारीख 10 नवंबर 2021 और है वेडनेसडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स बनेंगे उन सभी करंट अफेयर्स को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी मोस्ट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है आप सभी लोगों के लिए। देखो बहुत ज़्यादा डिमांड थी कि अक्टूबर का Monthly Compilation हम लोग को चाहिए, तो इस पूरे अक्टूबर के सारे करंट अफेयर मैंने कवर कर दिए हैं एक Video के अंदर और Video अपलोड हो चुका है इसी चैनल पर जाकर आप लोग उसको देख सकते हो। और उस Video का लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया है, वहां से भी आप लोग जाकर देख सकते हो। अक्टूबर के महीने के जितने भी करंट अफेयर थे, चाहे वो पॉलिटी गवर्नेंस के हो, चाहे वो हिस्ट्री का हो, चाहे वो ज्योग्राफी हो, चाहे वो इकोनॉमिक्स हो, चाहे वो एनवायरमेंट हो, सभी के करंट अफेयर को एक ही Video में मैंने यहाँ पर कवर कर दिया है अक्टूबर के महीने के, तो जाकर आप देख सकते हो। अक्टूबर के साथ साथ September के महीने का भी Monthly Compilation ऑलरेडी अपलोड हो चुका है, दोनों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाकर एक बार आप लोग जरूर देख लेना। पीडीएफ्स आप लोग को यहाँ पर प्रोवाइड करवा दी गई हैं। आगे बढ़ते हैं, एक बार देख लेते हैं कौन-कौन से आर्टिकल्स का डिस्कशन करना है हम लोगों को आज के इस Video में। सबसे पहला आर्टिकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है हमारे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, क्योंकि देखो ट्राइब्स के रिगार्डिंग हर साल हम लोग को एक ना एक क्वेश्चन देखने को मिलता ही मिलता है। तो यहाँ पे डिस्कस करेंगे खासी इनहेरिटेंस ऑफ प्रॉपर्टी बिल 2021 के बारे में। तो मेघालय के अंदर एक नए बिल को प्रपोज किया जा रहा है, तो डिस्कस करेंगे आखिरकार इस बिल का रोल क्या है। आपको मैं बताऊंगा पेट्रियार्कल प्लस मैट्रियार्कल क्या होता है, दोनों के बीच में डिफरेंस पता चलेगा। बहुत ज़्यादा बेहतरीन सी इंफॉर्मेशन आज आप लोग यहाँ पर गेन करने वाले हो। बट आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं, ये जो डेली करंट अफेयर का Video है ये डेली मॉर्निंग में 5 बजे अपलोड हो जाता है और यहाँ पर हम लोग डेली बेसिस पर बहुत सारे आर्टिकल्स डिस्कस करते हैं जो कि upsc और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। और हर एक आर्टिकल को इतना डिटेल में डिस्कस करते हैं कि इनके रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन प्रीलिम्स या मेंस में आता है तो उनको आप लोग ईजिली सॉल्व कर पाओगे। उसी प्रकार से जो दूसरा आर्टिकल है, अगेन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है हमारे इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से। अभी क्या हुआ है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जो पीसीए है इसको वापस से रिवाइज किया है। तो डिस्कस करेंगे ये पीसीए होता क्या है, इस रूल्स एंड रेगुलेशंस को वापस से रिवाइव किया गया। हालांकि ये जो रूल्स एंड रेगुलेशंस है ये लगभग 19-20 साल पुराने हैं, लेकिन अभी यहाँ पर दोबारा से लाए गए हैं। तो डिस्कस करेंगे क्या यहाँ पर इसकी एक इंपॉर्टेंस होने वाली है। Then उसके बाद थर्ड आर्टिकल भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है इंटरनेशनल रिलेशंस के पर्सपेक्टिव से। बात करेंगे आज के टाइम पर ईरान के अंदर यूरेनियम एनरिचमेंट हम लोग को देखने को मिल रहा है। अब ये जो यूरेनियम एनरिचमेंट है इससे क्या खतरा हो सकता है, यूरेनियम एनरिचमेंट किस प्रकार से होता है, आखिरकार यूरेनियम क्या होता है, इसके क्या यूजेस होते हैं, सारी चीज़ें आप लोग को इस Video में डिस्कस करके बताई जाएगी। साथ ही साथ आप लोग को यहाँ पर मैं बताऊंगा ये भी जो हमारी न्यूक्लियर डील है ईरान और बहुत सारी कंट्रीज के बीच में, वो न्यूक्लियर डील क्या है, ठीक है, इसका क्या महत्व रहा है, आज के टाइम पर वापस से इसको रिवाइव करने की क्यों चर्चा की गई है। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है थर्ड वाला।
देन उसके बाद फोर्थ आर्टिकल भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से बात की गई है। आज के टाइम पर जो लेपर्ड है, लेपर्ड के साथ साथ बहुत सारे और भी एनिमल्स हैं, लगातार उनके ऊपर खतरा बढ़ रहा है कि वो खत्म ना हो जाए, वो एक्सटिंक्ट ना हो जाए। तो डिस्कस करेंगे इसको लेकर। लेपर्ड के बारे में आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर जानने को मिलेगी। देन उसके बाद इंडियन फ्लैपशेल टर्टल्स के बारे में चर्चा हो रही है। ये जो कुछ टर्टल्स हैं इनकी स्मगलिंग की जा रही है, तो डिस्कस करेंगे हम लोग इन टर्टल्स के बारे में। इस टाइप के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, इस वजह से रोजाना जो हमारा डेली करंट अफेयर का सेशन होता है वहां पर एनवायरनमेंट के एक दो क्वेश्चन होते ही होते हैं। देन उसके बाद थर्ड आर्टिकल में डिस्कस करेंगे, सॉरी लास्ट आर्टिकल में डिस्कस करेंगे पद्मा अवार्ड्स के बारे में। आपको मालूम होगा अभी रिसेंटली पद्मा अवार्ड्स के बारे में अनाउंसमेंट किया गया। डिस्कस करेंगे यहाँ पर ये कौन कौन सी कैटेगरी में कितने कितने अवार्ड्स दिए जा रहे हैं, प्लस होता क्या है पद्मा अवार्ड्स, इसकी क्या इंपॉर्टेंस है, किन लोगों को दिया जाता है, क्या एलिजिबिलिटी होती है। अगेन बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलने वाली है। सारे आर्टिकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर आप लोग देख पाओगे। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले गाइज अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को मैंने टेलीग्राम का लिंक दे दिया है, वहां से जाकर आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। और ये है मेरी Instagram आईडी DeepakYadavEducation, चाहो तो आप लोग मुझे यहाँ पर फॉलो कर सकते हो, अपनी जितनी भी क्वेरीज है मुझसे आप लोग यहाँ पर पूछ सकते हो। बाय द वे दोनों ही चीज़ों का लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। साथ ही साथ हमेशा की तरह एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यहाँ तक पहुंच गए हो तो यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना, एक सेकंड भी नहीं लगेगा और आप लोग वीडियो को लाइक करके सपोर्ट दिखा सकते हो। और डेफिनेटली बहुत सारा सपोर्ट दिखाते भी हो, रोजाना आप लोग वन के प्लस लाइक को क्रॉस कर देते हो, तो आज भी टारगेट है वन के प्लस लाइक्स का। साथ ही साथ मैं आपको पहले ही बता चुका हूं जो ये वीडियो है ये एक कंप्लीट पैकेज है आप लोगों के लिए, क्योंकि यहाँ पर हम लोग आर्टिकल्स तो डिस्कस करते ही हैं, साथ ही साथ आर्टिकल्स के रिगार्डिंग एक क्विज भी रखते हैं। क्या करना है आपको, जो वीडियो है उसको बहुत अच्छे से सुनना है। लास्ट मैंने आप लोगों के लिए क्विज लगा रखा है, इस क्विज को लास्ट में सॉल्व करना है ताकि आपको एक थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आ जाए, ठीक है। और ये कुछ रिवीजन है, इसको आप लोग देख लेना। कल हमने वाले आर्टिकल डिस्कस करे थे, कल मैं क्विज नहीं लगा पाया था, इस वजह से मैंने यहाँ पर कोई आर्टिकल अभी एक तरीके से वापस रिवाइज नहीं करवा पाया हूँ, ठीक है। अ, क्योंकि होगा क्या, जो संडे है, संडे में आपका मंथली सॉरी वीकली जो रिविजन है वो भी अपलोड होता है, तो रिविजन के मामले में हम लोग कभी पीछे छूटते नहीं है, ये आगे आपका रिविजन हो ही जाएगा। आगे बढ़ते हैं, स्टार्ट करते हैं डिस्कशन को। आज का सबसे पहला आर्टिकल पॉलिटी एंड गवर्नेंस के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है और पॉलिटी आता है हमारा जीएस पेपर टू के अंदर। बात की गई है खासी इनहेरिटेंस ऑफ प्रॉपर्टी बिल 2021 के बारे में। अब देखो, इस बिल को समझने से पहले आपको दो चार बेसिक्स समझने होंगे। सबसे पहली बात, आर्टिकल कहां से लिया गया है, तो Indian Express का यह आर्टिकल है, आप लोग को ये नीचे दिख रहा होगा, ठीक है। Indian Express ने यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें बताई हैं। जैसे इन्होंने बताया मेघालय के अंदर, खासकर बात हो रही है कहाँ की, मेघालय की। मेघालय के अंदर बहुत सारी ट्राइब्स पाई जाती हैं, बहुत सारी जनजातियां पाई जाती हैं, जहां पर मैट्रिलिनियल को फॉलो किया जाता है। डिस्कस करेंगे मैट्रिलिनियल क्या होता है। आपने पेट्रियार्की के बारे में समझ, समझा होगा, ठीक है। पेट्रियार्की के अलावा एक होता है मैट्रियार्की।
मेट्रियार्की के अलावा यहाँ पर एक होता है मैट्रिलिनियल। अभी मैं आपको सब कुछ क्लियर करूंगा, बहुत ही ज़्यादा आसान शब्दों में आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। पहले हम लोग ये इस न्यूज़ को समझते हैं, ये चर्चा में क्यों है, क्योंकि हाल ही में जो खासी हिल्स ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है, जिसको हम लोग के एच ए डी सी बोलते हैं, इन्होंने मेघालय के अंदर अनाउंस किया कि ये लोग इंट्रोड्यूस करेंगे खासी इनहेरिटेंस प्रॉपर्टी बिल 2021। मतलब ये जो बिल है इसको इंट्रोड्यूस किया जाएगा। अब इस बिल को इंट्रोड्यूस करने के बाद क्या-क्या नई-नई चीज़ें आ रही हैं वो आप लोगों को यहाँ पर समझना ज़रूरी है। अब क्या नई-नई चीज़ें आ रही हैं इसको समझने से पहले पुराना क्या चल रहा है वहाँ पे मामला आपको वो समझना पड़ेगा, क्योंकि जो ओल्ड कस्टम्स है उसको आप समझोगे ना तो उसके बाद ही आप लोग यहाँ पर नई चीज़ों को समझ पाओगे। पहले तो आपको समझना होगा आखिरकार यहाँ पर चलता कैसा सब कुछ, ये मैट्रिलिनियल क्या है, एक एक चीज़ हम लोग क्लियर करेंगे। पहले मैंने आपको बताया यहाँ पर एक चीज़ कि ये जो पूरा का पूरा बिल है इसको इंट्रोड्यूस किसने किया है, वो है Khasi hills autonomous district council ने। अब जितने भी ये ट्राइबल हैं, ट्राइबल स्टेट्स है बहुत सारे, आप देख पाओगे जैसे कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के अंदर आसाम हो गया, मेघालय हो गया, त्रिपुरा हो गया, मिजोरम हो गया, ये कुछ ऐसे स्टेट्स हैं ना जहां पर ट्राइबल पॉपुलेशन को अपने खुद के राइट्स दिए गए हैं, इनको अपना खुद का ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल दिया गया है। इसी वजह से मेघालय का भी ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है, इसके बारे में आपको समझना है। इनके पास खुद के ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये सारी चीजें कहां पर बताई गई हैं, ये सारी हमारे संविधान में छठे शेड्यूल के अंदर सारी चीजें मेंशन्ड है, ठीक है। अब क्या है कि जब इनके पास खुद का ये डिस्ट्रिक्ट काउंसिल होता है तो इसी की मदद से ये लोग अपने जो लॉज होते हैं, रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, उनको बनाते रहते हैं। तो ये आप लोग को ध्यान रखना है। तो उसी ने यहाँ पर जो मेघालय का डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है उसी ने इस बिल को इंट्रोड्यूस किया है। अब हम लोग पहले हम लोग यहाँ पर कुछ स्ट्रक्चर समझेंगे आज के टाइम पर क्या चल रहा है। तो मेघालय के अंदर खासकर हम बात करें तीन ट्राइब्स आपको देखने को मिलेंगी, तीन जनजातियां। कौन कौन सी? खासी, जंतिया और गारोस। अभी मैं आपको मैप में दिखाता हूं, जैसे ये मेघालय का मैप है, मेघालय के मैप में आपको गारो हिल्स यहाँ पे देखने को मिलेगी, गारो ट्राइब्स यहाँ पर रहती हैं, ठीक है। खासी हिल्स, ये खासी ट्राइब्स यहाँ पर रहती हैं और जंतिया ट्राइब्स यहाँ पर रहती हैं। तो ज़्यादातर आपको ये सारी ट्राइब्स आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पे, ये सारी जो है आदिवासी लोग यहाँ पर रहते हैं। अब क्या है कि इन ट्राइब्स के अंदर जो एक तरीके से बहुत सारे जो रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, नॉर्म्स होते हैं, वो अलग है। यहाँ पर क्या होता है, लोग फॉलो करते हैं मैट्रिलिनियल को। मैंने भी आपको एक वर्ड बताया था, कौन सा वाला, मैट्रिलिनियल, ये वाला आपको वर्ड दिख रहा होगा। तो यहाँ पे लोग क्या करते हैं, इस मैट्रिलिनियल को फॉलो करते हैं। अब आपको कहोगे कि यार मैट्रिलिनियल आखिरकार क्या है। आपने आ, बिल्कुल दो शब्द तो जरूर सुने ही सुने होंगे। एक होता है पैट्रियार्की। पैट्रियार्की मतलब जहां पर मेल का डोमिनेंस होता है, ठीक है, जहां पर आदमी का डोमिनेंस ज्यादा होता है, आदमी को ज्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है और वेमेन को दबा दिया जाता है नीचे, वो पैट्रियार्कल सोसाइटी कहलाती है। एक होती है मैट्रियार्कल सोसाइटी। मैट्रियार्कल में क्या होता है, जो वेमेन होती है उसके पास ज्यादा पावर्स होती हैं, वेमेन के पास ज्यादा पावर्स होती है, वेमेन टॉप पर आती है, वेमेन के नीचे आदमी आता है। बहुत सारी सोसाइटी ऐसी होती है, मतलब कि ऐसे कुछ घर हो गए जहां पर औरत की ज़्यादा चल रही है, ऐसे कुछ घर हो गए जहां पर आदमी की ज़्यादा चल रही है। इस प्रकार से आप लोग ले सकते हो, जहां पर आदमी की ज़्यादा चल रही है उसको पैट्रियार्की बोलते हैं, जहां पर औरत की ज़्यादा चल रही है वहां पर मैट्रियार्की बोलते हैं। लेकिन अभी जो मैंने आपको बताया मैट्रिलिनियल, वो इन दोनों से भी अलग है। मैट्रिलिनियल में क्या होता है, अब आपको एक ही चीज़ समझनी होगी। देखो थोड़ा सा यहाँ पर आपको सुनकर थोड़ा सा अजीब सा भी लगेगा, लेकिन यहाँ पर डेफिनेटली ये सारी चीज़ें वहां पर होती हैं, ये आप देख पाओगे।
अब क्या है ना, जो ये ट्राइबल पीपल हैं, इन्होंने विमेन को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी है। ये बहुत अच्छी बात है, विमेन को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी गई है इनके थ्रू। यहाँ पर क्या क्या है देखो, जब वैसे एक्चुअली में क्या होता है, जब किसी की शादी होती है, मान लो यहाँ पर ये पर्सन ए है, यहाँ पर ये मेल है, ये पर्सन बी है और ये फीमेल है। जब इनकी शादी होगी तो जनरली क्या होता है, जो ये फीमेल है वो अपना घर छोड़कर इस व्यक्ति के साथ जाएगी और वहां पर अपना जीवन व्यतीत करेंगे, है ना, ऐसा होता है। लेकिन जो मैट्रिलीनियल होता है इसमें उल्टा होता है। यहाँ पर जो मेल होता है, इंसान जो आदमी होता है, वो शादी करने के बाद घर छोड़ने के बाद कहाँ पर विमेन के घर पर जाता है, औरत के घर पर जाकर रहता है, ठीक है। तो ये होता है मैट्रिलीनियल के अंदर, ये आप लोग को ध्यान रखना है, जो कि मैंने अभी आप लोग को यहाँ पर ये समझाया है, ठीक है। और उसके बाद क्या होता है, जो विमेन है या फिर गर्ल्स है, इनको इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा दी जाती है यहाँ पर। जैसा कि मैंने अभी आप लोगों को बताया, जो आदमी है वो शादी करके विमेन के घर चला जाएगा। अब जब मान लो कोई इनका बेबी है, अब क्या होगा, उस बेबी को सरनेम रखना है तो वो मदर का सरनेम यूज कर सकता है, मतलब मदर को इतना इंपॉर्टेंस दिया गया है। अब साथ ही साथ आप देख पाओगे, मान लो इनकी एक बच्ची है, छोटी सी बच्ची, सबसे छोटी जो बच्ची है उसको क्या बोलते हैं, खतदू, ठीक है। खतदू यहाँ पे बोला गया है यंगेस्ट डॉटर को। मान लो इन दोनों का एक, एक, एक छोटी सी बच्ची है। अब इस बच्ची को, मतलब इस बच्ची के नाम में सारी प्रॉपर्टीज आएंगी, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। जो प्रॉपर्टीज वगैरह होती हैं, जैसे कि जनरली क्या होता है, बेटे के नाम में प्रॉपर्टी सारी करवा दी जाती है, है ना, जनरली ऐसा ही होता है। लेकिन यहाँ पर कुछ अलग सिस्टम है। यहाँ पर क्या होता है, जो बच्ची है, सबसे छोटी बच्ची है, उसी के नाम में सारी प्रॉपर्टी या फिर जो जायदाद है वो नाम में की जाती है, वही यहाँ पर एक तरीके से आप कह सकते हो उसकी मालिक हो, मालकिन होती है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पाओगे यंगेस्ट जो डॉटर है वो कस्टोडियन बन जाती है उस लैंड की, और उसी के हाथ में ये सारी चीजें हो जाती हैं, मतलब कि जो यंगेस्ट डॉटर है उसी का सब कुछ होता है एक तरीके से। ये सारी चीजें हुई। देन उसके बाद यहाँ पर और भी बहुत सारी चीजें होती हैं। मान लो यहाँ पर आपका एक और क्वेश्चन आ गया कि मान लो उनकी कोई छोटी बच्ची नहीं है तो क्या होगा। अगर छोटी बच्ची नहीं है तो जो ये वाइफ है, वाइफ की जो एल्डर सिस्टर होगी, जो वाइफ की बहन होगी, उनके नाम में प्रॉपर्टी जाएगी। अगर मान लो वाइफ की बहन भी नहीं है या फिर को, मतलब कि वाइफ की बहन की कोई लड़की है तो उनके नाम में चली जाएगी। लेकिन जो वाइफ की अगर मान लो कोई बहन नहीं है तो फिर उनके खानदान में जो भी यहाँ पर गर्ल होगी उसी के नाम में वो सारी प्रॉपर्टीज जाएंगी। ऐसा यहाँ पर इन ट्राइब्स के बीच में होता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आई होप आपको ये सारी चीजें क्लियर हो चुकी होंगी। जैसा हमारे यहाँ हो रहा है जनरली कि यहाँ पर मेल को ज़्यादा डोमिनेंस देखने को मिलता है मेल का, तो उसका उल्टा वहां पर होता है मेघालय के अंदर इन ट्राइब्स के बीच में, ठीक है। आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है। देन उसके बाद क्या है ना कि इसी सिस्टम का काफी बड़ा इफेक्ट है। इस सिस्टम का इफेक्ट क्या है, सबसे पहली बात एम्पावरमेंट दे रखा है वेमेन को। वेमेन को बहुत ज्यादा पावर यहाँ पर प्रोवाइड करवा रखी है, क्योंकि यहाँ पर काम करता है मैट्रिलीनियल सिस्टम। मैट्रिलीनियल सिस्टम क्या होता है मैंने आपको बताया, एक बार थोड़ा सा और बता दूं कि जैसे जनरली क्या होता है, यहाँ पर जो आदमी होता है वो शादी करने के बाद जो है लड़की को घर पर लेकर आता है, लेकिन यहाँ पर उल्टा होता है। यहाँ पर शादी करने के बाद जो आदमी है वो यहाँ पर औरत के घर पर जाता है, वहां पर अपना जीवन व्यतीत करता है।
ठीक है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। देन उसके बाद एक और चीज़ है, अब यहाँ पर क्या है, दूसरा इफेक्ट ये देखने को मिलेगा, कस्टोडियनशिप यहाँ पर आ जाती है किसके हाथ में, यंगेस्ट डॉटर के हाथ में। मान लो जो शादी हो चुकी है उनकी एक छोटी सी बच्ची है, मान लो दो बच्चियां हैं, ठीक है, एक बड़ी लड़की है और एक छोटी लड़की है, तो जो सारी प्रॉपर्टीज होंगी वो छोटी वाली लड़की के खाते में जाएंगी, आप लोगों को ध्यान रखना है, ये चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं, ठीक है। और अगर छोटी वाली बच्ची को बेचनी है वो सारी प्रॉपर्टीज तो वो बेच सकती है, लेकिन उसके लिए उसको परमिशन चाहिए होगी। अब वो परमिशन किससे चाहिए होगी, जो माँ है, माँ की परिवार वालों से परमिशन चाहिए होगी। जैसे कि यहाँ पर ये माता है, माता के भाई हो गए कौन, एक तरीके से मैटरनल मतलब इस लड़की के मामा कहलाएंगे, है ना, तो मैटरनल अंकल की परमिशन चाहिए होगी, जिसको हम लोग मैटरनल अंकल बोलते हैं, मतलब मामा, ठीक है, तो इनकी परमिशन चाहिए होगी। तो मतलब कि कुल मिलाकर यह है कि जो वेमेन है इनको काफ़ी इंपॉर्टेंस दिया गया, इनकी जो बच्ची होगी उनके सबसे जो छोटी बच्ची होगी उनके नाम में प्रॉपर्टीज होंगी। अब जो प्रॉपर्टीज अगर उनको बेचना होगा तो उसके लिए भी जो परमिशन होती है ना, वो लोग अपनी माँ के परिवार से यहाँ पर परमिशन लेती हैं, ये आप लोग को ध्यान रखना है, ठीक है, ये चीज़ें हो गई। देन उसके बाद अब यहाँ पर ये सब कुछ वहाँ पर चल रहा है, तो आपने देख लिया क्या क्या हो रहा है एग्जैक्टली, वेमेन को कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस यहाँ पर दी गई है, वेमेन को काफ़ी हद तक आगे लेकर चले हुए हैं। देन उसके बाद अब क्या है, अब जो नया बिल आया है, नया बिल यहां पर मांग करता है कि इसके अंदर बदलाव होना चाहिए, ये मांग की जा रही है। बदलाव क्या होना चाहिए कि देखो लोगों को इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन मिलना चाहिए, लोगों को यहाँ पर जो एक तरीके से बच्चे हैं, मान लो यहाँ पर दो तीन छोटे छोटे बच्चे हैं, तो सबके अंदर इक्वली यहाँ पर ये प्रॉपर्टी का डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए, बोथ मेल एंड फीमेल को लेकर ये यहाँ पर इस बिल के अंदर बताया गया। इस बिल की जरूरत यह है, इसलिए है क्योंकि मेन को डिसइनहेरिट कर दिया गया, मेन के ऊपर इतना फोकस नहीं रखा गया है। लेकिन मैं एक चीज और बता दूं, अब आप कहोगे कि मेन को तो पूरी तरह से डिसइनहेरिट कर दिया गया, मैन का तो यहाँ पर कोई हकदारी नहीं, मतलब मैन के मैन की तो कोई पावर ही नहीं यहाँ पर, ठीक है, ऐसा आप कहोगे, लेकिन ऐसा नहीं है। देखो ऐसा क्या हो, यहाँ पर एक चीज़ और होती है, मैंने जैसा बताया कि जो प्रॉपर्टीज वगैरह है वो सब बच्चियों के नाम में हो गई, वो बात अलग है। लेकिन यहाँ पर शादी होने के बाद मान लो कोई आदमी है, आदमी ने खुद पैसे से कमा कर खुद अगर कुछ खरीदा है, मान लो पैसा कमाने के बाद खुद उसने एक प्रॉपर्टी खरीदी है, तो वो प्रॉपर्टी आदमी की ही कहलाएगी, ठीक है, वो विमेन के पास नहीं जाएगी। जो खुद अर्न करके मैन ने खरीदा है वो उस मैन का ही रहने वाला है, ये भी आप ध्यान रख सकते हो, ठीक है, इसके बारे में। अब यहाँ यहाँ पर फिर भी जो है वुमेन को काफी ज़्यादा डिसइनहेरिट किया गया है, ऐसा बताया जाता है। तो डिसइनहेरिट यहाँ पर इसको खत्म करना है, ऐसा यहाँ पे बताया गया। मेन को भी थोड़ी सी इंपॉर्टेंस यहाँ पर देनी है आगे। देन उसके बाद ये बोला गया कि आज के टाइम पर एक इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए प्रॉपर्टी का, ये मेन फोकस रखा जा रहा है, ठीक है। तो ये बिल क्या है, बिल का मकसद यही है कि जो प्रॉपर्टी का डिस्ट्रीब्यूशन है वो इक्वली होना चाहिए, ये यहाँ पर बताया गया। आई होप आपको ये आर्टिकल क्लियर हो चुका है और एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर मैंने आपको ट्राइब्स के बारे में बताया था ना, अलग अलग ट्राइब्स के बारे में, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। मैंने तीन ट्राइब्स के बारे में बताया था जिनके बारे में चर्चा की जा रही है, कौन कौन से, खासी, जंतिया, गारोस, ये मैंने आपको यहाँ पर दिखा दिया है। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, इकोनॉमी आती है जीएस पेपर थ्री के अंदर।
यहाँ पे बात की गई है पीसीए फ्रेमवर्क के बारे में। पीसीए फ्रेमवर्क को रिवाइज किया गया है। आर्टिकल Indian Express का है अगेन। यहाँ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने क्या किया, जो प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन है इनको एक तरीके से वापस से रिवाइज किया गया। इनको बोला कि वापस से हम लोग यहाँ पर इनको यूज करने वाले हैं। क्वेश्चन यह है कि सर ये प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन आखिर होते क्या हैं? ये आ, मतलब बहुत ज़्यादा सिंपल तरीके से हम लोग इसको समझने की कोशिश करेंगे, बहुत आसान से आपको ये समझ में आ जाएगा। आप पहले इसका बैकग्राउंड समझते हैं। जो ये प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन है बेसिकली ये एक फ्रेमवर्क है जिसके अंदर जो बैंक्स होते हैं, कभी-कभी बैंक को क्या होता है, दिक्कत बहुत हो जाती है। बैंक ने मान लो काफ़ी लोन दे दिया, बैंक घाटे में जा रहा है, बैंक का लॉस काफ़ी ज़्यादा हो गया है, तो उसको देखना, उसको मॉनिटर करना, ठीक है, उसको मॉनिटर करना और उसको पीसीए लिस्ट के अंदर डाल देना। अब क्या होगा, इसको जब पीसीए के अंडर में डाल देंगे तो क्या होगा, इसके ऊपर ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा अच्छे से, ताकि उस बैंक को मरने ना दें, बैंक को डेड ना होने दें, बैंक को हम लोग वापस से रिवाइव कर सकें। तो बैंक को जो खतरा है ना उससे बाहर निकालने के लिए यहाँ पर ये प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। जो आरबीआई है इसने यहाँ पर इन फ्रेमवर्क को रिवाइव किया था कब, सॉरी स्टार्ट किया था 2002 के अंदर। तो ये बेसिकली जो पीसी है प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन, इसकी शुरुआत 2002 में ही हो चुकी थी। लगभग 19-20 साल पहले से ही हमारे पास ये एक तरीके से लॉ आपको देखने को मिलेगा। इस लॉ का मेन मकसद है कि जो बैंक्स हैं, छोटे-छोटे जो हमारे कमर्शियल बैंक्स हैं बेसिकली, उनको यहाँ पर एक तरीका देना, या फिर क्या होता है कि वो बैंक एक तो कभी-कभी अनकैपिटलाइज्ड हो जाते हैं, ठीक है, उनकी एसेट क्वालिटी बेकार हो जाती है, और लॉस काफ़ी हो जाता है, प्रॉफिट होता नहीं है, बैंक डेड होने वाले होते हैं, तो उनको यहाँ पर उस सिचुएशन से निकालने का ये काम करते हैं, ठीक है। पीसीए इसके बारे में ध्यान रखना है। अभी जो फ्रेमवर्क है इसको आखिरी बार रिव्यू 2017 में किया गया था, ठीक है। अब की बार रिव्यू वापस से कर दिया गया है, मतलब कि आप कह सकते हो कि वापस से यहाँ पर इसको रिवाइज किया गया है कब, 2021 के अंदर, इसी वजह से ये चर्चा में है। इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है, जो पीसीए फ्रेमवर्क का मेन ऑब्जेक्टिव होता है एक सुपरवाइजरी इंटरवेंशन लेकर आना, ठीक है। मतलब कि क्या है कि देखो बैंक बहुत बुरी हालत हो चुकी है, बैंक की डूबने वाला है बैंक, उसको टाइम पर बचा लेना, एक अप्रोप्रिएट टाइम पर उसको उस कंडीशन से बाहर निकाल लेना, ये मेन ऑब्जेक्टिव होता है पीसीए फ्रेमवर्क का। इसका मेन मकसद होता है कि जो एनपीएस वगैरह है उसको चेक करते रहो कि बैंक के पास जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट है वो कितना है, यहाँ पर घाटा कितना हो रहा है बैंक का, उन सबको देखते रहो। और जो है जब काफ़ी ज़्यादा ट्रबल आ जाता है, परेशानी आ जाती है बैंक के ऊपर, तो उसकी मदद करके उसको उस कंडीशन से बाहर निकाला जाए, ये मेन काम रहता है पीसीए का। I hope आपको पीसीए क्लियर में हो चुका है। नाउ अब ये फ्रेमवर्क क्या क्या रिवाइज करेगा, वापस से इसको डिस्कस करेंगे, मतलब क्या क्या बदलाव होने वाला है, क्या क्या एग्जैक्टली अब यहाँ पर अप्लाई होगा। सबसे पहली बात यहाँ पर जो ये एप्लीकेबिलिटी के ऊपर बात की गई है, जो ये पूरे के पूरे पीसीए फ्रेमवर्क है ये किस किस के ऊपर अप्लाई होंगे, कमर्शियल बैंक्स के ऊपर, सभी बैंक्स के ऊपर अप्लाई होंगे एक्सेप्ट पेमेंट बैंक और स्मॉल फाइनेंस बैंक। जो ये छोटी छोटी बैंक्स होती है ना, इनके ऊपर अप्लाई नहीं होंगे, कमर्शियल बैंक्स जितने भी हैं उन सबके ऊपर अप्लाई होगा, ठीक है। पेमेंट बैंक और स्मॉल फाइनेंस बैंक को यहाँ से रिमूव कर दिया गया है, ये आप लोग को ध्यान रखना है। जो ये नए वाले फ्रेमवर्क है, नए, नए वाले रूल्स हैं, ये कब से लागू होने वाले हैं, जनवरी 2022 से यहाँ पर ये इफेक्टिव में आएंगे, मतलब अगले साल से। तो ये पहला हो गया, ये यहाँ पर बदलाव दिया गया है। दूसरी चीज क्या क्या आई है यहाँ पर, दूसरी चीज आई है मॉनिटर्ड एरियाज। यहाँ पर बोला गया इस पीसीए के अंदर में जो ये हमारे प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन है, इसके अंदर बेसिकली देखा क्या जाता है, इसके अंदर देखा जाता है जो कमर्शियल बैंक है।
इसके पास कैपिटल कितना है। ऑब्वियसली अगर कैपिटल कम है, ठीक है, कैपिटल इसके पास कम बचा है, इसकी पूंजी नहीं है इतनी, तो फिर क्या होगा, ये घाटे में जा रही है, ठीक है, इसको पीसीए के अंडर में लेकर आया जाएगा, ठीक है। इसकी कैपिटल को देखा जाता है तो कैपिटल को मॉनिटर अभी भी किया जाएगा। प्लस क्या देखा जाता है, एसेट क्वालिटी को, इसके पास कितना एसेट क्वालिटी है, कितनी ज्यादा एसेट्स यहाँ पर देखने को मिलेगी, ठीक है। एसेट ऐसा तो नहीं कि कहीं कम में है, घाटे में जा रहा है बैंक, तो ये चीज देखी जाती है। अगर घाटे में जा रहा है तो अगेन पीसीए में डाला जाएगा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तीसरी चीज देखी जाती है capital to risk weighted asset ratio, जिसको हम लोग सी आर ए आर बोलते हैं। उसके बाद देखा जाता है एन पी ए रेशियो। यहाँ पर जो capital to weighted asset ratio है, इसका मतलब आप कह सकते हो प्रॉफिटेबिलिटी, ठीक है, प्रॉफिटेबिलिटी भी आप यहाँ पर इसको कह सकते हो, ठीक है, कि बैंक कितने प्रॉफिट में चल रही है। उसके बाद एनपीए रेशियो को देखा जाएगा कि बैंक का एक तरीके से जो यहाँ पर बैंक ने लोन दे रखा है, बैंक के पास लोन वापस से आ रहा है प्रॉपरली या नहीं आया है, ठीक है। ऐसा तो नहीं है बैंक ने जो लोन दिया था वो मर गया है, बैंक आज की बुरी हालत हो चुकी है बैंक की। तो इन सब चीजों को मॉनिटर किया जाएगा, ठीक है, और इन सब चीजों को मॉनिटर किया जाता भी है इस पीसीए फ्रेमवर्क के अंडर में, ताकि बैंक को हम लोग घाटे से बचा सकें, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब उसके बाद यहां पर बोला है इन एरियाज को हम लोग देखेंगे, इसमें से एक एरिया निकाल दिया गया है, वो है return on asset. Return on asset again profitability का वो निकाला गया है, क्योंकि प्रॉफिटेबिलिटी का एक अलग से कॉन्सेप्ट हुआ करता था, लेकिन क्या है ना, जो सी आर ए आर है इसके अंदर प्रॉफिटेबिलिटी ऑलरेडी इंक्लूड है, इस वजह से रिटर्न ऑन एसेट को आपके बार हटा दिया गया है, इसके अंदर ये आपको ध्यान रखना है। देन उसके बाद मैंने आपको बताया एनपीए क्या होता है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट आपको समझ में आ गया होगा, मतलब बैंक ने किसी को लोन दिया और वो लोन बैंक के पास वापस से किसी वजह से नहीं आ पाया, बैंक वो लोन डूब चुका है, उसको हम लोग एनपीए बोलते हैं, है ना। उसी प्रकार से जो सी ए आर होता है, कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो, कि बैंक के पास कितना कैपिटल बचा है, बैंक के पास कितनी पूंजी है, इसको हम लोग बोलते हैं यहाँ पर ये, ओके। अब देन उसके बाद यहाँ पर क्या है, जो पीसीए है, मान लो यहाँ पर किसी बैंक की काफी बुरी हालत हो चुकी है और यहाँ पर उसने सब चीजें ब्रेक डाउन कर दी है, जो रूल्स एंड रेगुलेशंस उसके ब्रेक डाउन हो चुके हैं, तो डेफिनेटली क्या होगा, उसको पीसीए की लिस्ट के अंदर लाया जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और क्या होगा, उस बैंक को आ, मतलब उस बैंक को परमिशन नहीं दी जाएगी कि आप लोग यहाँ पर अपना क्रेडिट वगैरह को बढ़ाओ, ठीक है, अपना उधारी वगैरह को बढ़ाओ, उसकी परमिशन बिल्कुल भी नहीं मिलेगी। जो भी एक तरीके से उसके जो ड्यूटीज हैं, जो उसकी जो फंक्शंस है, उसको कम से कम किया जा सकेगा थोड़े टाइम के लिए, ताकि बैंक को पहले हम लोग रिवाइव कर लें, पहले बैंक को हम लोग वापस से उठा लें, देन उसके बाद यहाँ पर वापस से उसको फंक्शंस उस, उसको वापस से उस लायक किया जाएगा ताकि वो अपने फंक्शंस को आगे प्ले कर सके। ये आप लोगों को इसके बारे में ध्यान रखना है। देन उसके बाद अब यहाँ पे आरबीआई की पावर के बारे में बात की गई है, तो आरबीआई तो यहाँ पर ये सारी चीजें लागू कर रहा है, तो यहाँ पर जो आरबीआई है बेसिकली यहाँ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कुछ अप्रोप्रिएट सैंक्शंस वगैरह भी इंपोज कर सकता है कि कैपिटल एक्सपेंडिचर के ऊपर भी बैंक को कितना पैसा खर्चना है, कैसा नहीं खर्चना है, ठीक है, इन सब चीज़ों को लेकर यहाँ पर बैंक कुछ रिस्ट्रिक्शंस वगैरह भी लगा सकता है, ये आप लोगों को ध्यान देना है, ठीक है। इसके बारे में मतलब आरबीआई चीज़ों को कंट्रोल करेगा ताकि हम लोग बैंक को रिवाइव कर सकें। अब यहाँ पर क्वेश्चन यह है कि कौन सी बैंक है, मतलब कि ऐसी बैंक हुआ करेगी जिसको पीसीए लिस्ट से बाहर निकाला जाएगा। बैंक वो हुआ करेगी जो कि परफॉर्म सही से कर रही है, जिसके पास अच्छा प्रॉफिट है, अच्छे मात्रा में एसेट है, एनपीए बहुत कम है, ठीक है, लोन वगैरह उसके पास वापस से आ चुका है जो उसने दिया था, तो उस बैंक को यहाँ पर क्या किया जाएगा, उस लिस्ट से निकाला जाएगा, ठीक है। अब आप कह सकते हो यहाँ पर क्या है, जो रिस्ट्रिक्शंस वगैरह है उसको विड्रॉ किया जाएगा, कब? जब यहाँ पर कोई भी इस रूल्स एंड रेगुलेशंस को लेकर कोई यहाँ पर ब्रीच नहीं देखने को मिलेगा, कोई यहाँ पर इस रूल्स एंड रेगुलेशंस के रिगार्डिंग कोई अगेंस्ट में चीज़ नहीं देखने को मिलेगी, तो उस बैंक को वहाँ पर से निकाल लिया जाएगा। तो इसके बारे में ध्यान रखना। I hope आपको समझ में आ गया होगा पीसीए क्या होता है, हमने क्लियरली यहाँ पर समझ लिया है। एक तरीके से बैंक को घाटे से बचाने का ये काम करता है। आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल इंटरनेशनल रिलेशंस के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है और आईआर आता है जीएस पेपर टू के अंदर। बात की गई है enriched uranium stockpile by Iran. अब यहाँ पर ये आर्टिकल चर्चा में क्यों है? क्योंकि द हिंदू ने यहाँ पर इस आर्टिकल को पब्लिश किया है। ईरान के अंदर लगभग 210 किलोग्राम तक जो यूरेनियम है वो 20% तक एनरिच कर दिया गया है। 20% तक यूरेनियम का एनरिचमेंट हो चुका है और ये अपने आप में बहुत ज़्यादा खतरनाक है कि अगर आप लोग यूरेनियम का एनरिचमेंट बढ़ा रहे हो तो, क्योंकि अगर आप लोग थोड़ा सा और बढ़ा दोगे 90% तक जैसे ही पहुंच जाओगे तो उससे न्यूक्लियर वेपन्स बनाए जा सकते हैं और न्यूक्लियर वेपन्स अपने आप में कितने ज़्यादा घातक होते हैं ये आप सभी को पता है। तो हाल ही में ईरान की जो एटॉमिक एजेंसी है इन्होंने बोला कि लगभग यहाँ पर जो ईरान का स्टॉक पाइल है 20% तक यहाँ पर इन्होंने एनरिच किया है यूरेनियम को, ये आपको ध्यान रखना है, ये बताया इन्होंने। देन उसके बाद यहाँ पर और भी चीज़ें बताई गई हैं, जैसे कि आज के टाइम पर ईरान के साथ जो न्यूक्लियर डील हुई थी साल 2015 में, उसको लेकर काफ़ी सारी परेशानियां दिख रही हैं। वो परेशानियां क्या थी, न्यूक्लियर डील क्या थी, ये भी सब आपको क्लियर हो जाएगा आगे चलते चलते। पहले हम लोग कॉन्सेप्ट समझते हैं ये यूरेनियम एनरिचमेंट क्या है जो कि आज के टाइम पर यूरान ईरान कर रहा है, ठीक है। तो सबसे पहली बात यूरेनियम क्या है, यहाँ पर आप देख पाओगे इस प्रकार की चीज़ है जिससे कि न्यूक्लियर वेपन्स बनाए जा सकते हैं और यूरेनियम का हम लोग इस्तेमाल भी करते हैं एनर्जी को जनरेट करने के लिए, इलेक्ट्रिसिटी वगैरह को जनरेट करने के लिए भी यूरेनियम का इस्तेमाल होता है। लेकिन यूरेनियम को कुछ ज़्यादा, उसको कुछ ज़्यादा भारी मात्रा में एनरिच करने के बाद क्या होता है, हम उससे न्यूक्लियर वेपन्स बना सकते हैं। अब जो नेचुरल यूरेनियम होता है बेसिकली इसके अंदर दो आइसोटोप्स होते हैं, एक होता है यूरेनियम 238 और एक होता है यूरेनियम 235। ये आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है। एक होता है यूरेनियम 238 और एक होता है 235। 235 अपने आप में बहुत ज्यादा खतरनाक है। जो न्यूक्लियर वेपन्स बनाए जाते हैं वो 235 से बनाए जाते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। नाउ ये जो 235 है ये आप देख पाओगे, हम लोग यहाँ पर इसी का काफी सारी चीजों के अंदर इस्तेमाल करते हैं। अब होता क्या है, हमारे पास 238 बहुत ज्यादा है, 238 में से ही इसका एनरिचमेंट करेंगे। एनरिचमेंट मतलब 238 को यू हम लोग सेंट्रीफ्यूगल मशीन के अंदर डालने के बाद इसमें से सेपरेट कर देंगे 235, इसमें से क्या करेंगे 235 अलग कर देंगे और इसका मतलब होता है एनरिचमेंट करना, ठीक है। जो एनरिचमेंट प्रोपोर्शन सॉरी एनरिचमेंट का प्रोसेस है, इसका मकसद ही यह है कि यूरेनियम 235 को बढ़ा देना, ठीक है, यूरेनियम 235 को बढ़ा के निकाल देना। और ये जो 235 है ये 238 के अंदर ही प्रेजेंट है, ये आप लोग को ध्यान देना है। इसी में से हम लोग अलग करके 235 को निकालते हैं। अब क्या है, जो ये न्यूक्लियर वेपन्स है, जैसे कि न्यूक्लियर वेपन्स वगैरह होते हैं, हमारे परमाणु बम होते हैं जो कि हिरोशिमा नागासाकी में फोड़े गए थे, आज तक उसका असर दिखता है। तो जो न्यूक्लियर वेपन्स होते हैं बेसिकली कहीं ना कहीं इनके अंदर यूरेनियम का इस्तेमाल होता है। लेकिन यूरेनियम कौन सा इस्तेमाल होता है, 235 का इस्तेमाल होता है, लेकिन उसका 90% तक आपको एनरिचमेंट करना होता है। अगर आप 90% तक एनरिचमेंट कर लेते हो यूरेनियम का, देन आप लोग कैपेबल हो जाओगे न्यूक्लियर वेपन्स बनाने के लिए।
लेकिन दूसरी चीज़ आप इधर समझो कि अगर यूरेनियम 235 इसका एक अच्छा यूज़ भी अच्छा यूज़ क्या है कि आप लोग अगर थ्री टू फाइव परसेंट तक एनरिचमेंट करते हो तो इसका इस्तेमाल हम लोग न्यूक्लियर पावर प्लांट्स के अंदर कर सकते हैं, ठीक है, फ्यूल को प्रोड्यूस कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट कर सकते हैं। तो यूरेनियम का इस्तेमाल एक अच्छा भी है और एक घातक इस्तेमाल भी है, तो ये दोनों इस्तेमाल आपको देखने को मिलेंगे। तो टू, थ्री और फाइव परसेंट तक अगर आप कर रहे हो तो नॉर्मल है, लो एनरिच कर रहे हो तो आप नॉर्मल है, ठीक है, आप अपना यूज करो। लेकिन आप मतलब 20 से ऊपर जा चुके हो, 90 के आसपास पहुंचने वाले हो, तो वो एक खतरनाक चीज़ है। ये दर्शाती है कि आपकी मानसिकता क्या है कि आप लोग न्यूक्लियर वेपन्स को बनाने में लगे पड़े हो, ठीक है। अब ये इसमें चिंता वाली बात क्या है, क्योंकि आपका एक क्वेश्चन होगा कि अभी यहाँ पर यूरेनियम 20% ही तक तो एनरिच किया है ईरान ने, तो इसमें दिक्कत वाली बात क्या है, अभी तो बहुत समय है, ठीक है, आराम से हो जाएगा, मतलब कि आराम से उसको रोक सकते हैं, बहुत समय। लेकिन यहाँ पर दिक्कत यह है ना कि 20% के बाद, 20% तक पहुंचने के बाद प्रोसेस बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता है। 20% तक तो टाइम लगता है, लेकिन 20% के बाद जैसे हम पहुंच गए, जो प्रोसेस है वो बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता है और बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से और आसानी से हम लोग 90% तक पहुंच सकते हैं, ऐसा बताया जाता है। अब कैसे अलग करते हैं तो आपको ध्यान रखना है। देखो यूरेनियम 238 का इस्तेमाल करते हैं, इसको हम लोगों ने क्या करा, इसको सेंट्रीफ्यूग में डाला, इस सेंट्रीफ्यूग में डालने के बाद यहाँ पर इसको नीचे गया, प्रोसेस स्टार्ट हुआ। जो 238 है वो हैवी होकर 238 अलग हो जाता है और जो 235 है वो अलग हो जाता है, तो दोनों अलग हो जाते हैं, ठीक है। जो 235 होता है उसको निकाल कर हम लोग अलग से कलेक्ट कर लेते हैं और देन उसके बाद यूज करते हैं। तो 235 को अलग से निकाल कर रख लेना, तो इसी को हम लोग बोलते हैं यूरेनियम एनरिचमेंट। आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है। नाउ अब यहाँ पर हम लोग न्यूक्लियर डील के बारे में समझेंगे। देखो इसी को लेकर एक न्यूक्लियर डील हुई थी 2015 में। 2015 के आसपास क्या हो रहा था, जो ईरान है ना वो यूरेनियम एनरिचमेंट भरपूर मात्रा में कर रहा था, भरपूर मात्रा में यूरेनियम निकाल रहा था। तो इससे क्या हुआ, यूरेनियम के सॉरी ईरान के ऊपर रोक लगाना काफ़ी ज़्यादा जरूरी था। तो निकल कर आया भाई यूएस बाहर। यूएस में उस समय बराक ओबामा का टाइम चल रहा था, बराक ओबामा उस समय प्रेसिडेंट थे। तो 2015 में क्या हुआ, ईरान ने एक ईरान के साथ एक डील करी गई। यूएस ने बोला चलो हम एक डील करेंगे, ईरान के ऊपर पहले से बहुत सारे सैंक्शंस लगे हुए हैं, हम क्या करेंगे उन सैंक्शंस को हटाएंगे। ईरान खुश हो गया, भाई सैंक्शन हटेंगे हमारे पास, लेकिन उसके ऊपर एक शर्त रखी जाएगी। शर्त क्या है कि सैंक्शन हटाने के बदले में ईरान यूरेनियम का एनरिचमेंट कम करेगा, ये यहां पर बताया गया। तो 2015 में यही डील हुई थी, ईरान ने यह डील करी P five plus one countries के साथ। परमानेंट फाइव कंट्रीज हैं, परमानेंट फाइव कंट्रीज वही जो कि आपके यूएनएससी के अंदर है, USA, UK, France, China, Russia. अब वन के अंदर आपको ये जर्मनी देखने को मिलेगी, ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है इसके बारे में। तो यहां पर प्लस वन में जर्मनी था और परमानेंट फाइव कंट्रीज के अंदर ये कंट्रीज थी, इसके बारे में ध्यान रखना है, ठीक है। तो इन कंट्रीज ने मिलकर अग्री किया एक डील को लेकर कि ईरान के साथ ये डील करी जाएगी। इस डील को नाम क्या दिया, दिया गया, इसको न्यूक्लियर डील भी बोलते हैं, साथ ही साथ जेसीपीओए भी बोलते हैं, मतलब joint comprehensive plan of action भी इसको बोला जाता है। इस डील के अंदर ईरान ने अग्री कर लिया कि हम लोग न्यूक्लियर की जो एक्टिविटीज या फिर न्यूक्लियर एनरिचमेंट है इसको कम कर देंगे और उसके बदले में ईरान के ऊपर जैसे जो सैंक्शंस वगैरह लगे हुए हैं वो हटा दिए जाएंगे। ये यहाँ पर चीज़ें तय हो चुकी थी। ईरान भी मजे में, यूएस भी मजे में, सब कुछ यहाँ पर सब लोग टेंशन से फ्री हो चुके थे।
कि चलो अब ईरान से कोई टेंशन नहीं है, ईरान यहाँ पर यूरेनियम का एनरिचमेंट कम कर देगा और उसके ऊपर से सैंक्शंस हट जाएंगे, अब ईरान के साथ व्यापार वगैरह भी बढ़ेगा, ये फोकस ये रखा गया। लेकिन होता क्या है, ये 2015 की बात है, 2015 में डील हो गई, आगे समय चलता रहा, 2015, 16, 17 साल निकला। 2018 में क्या होता है, यूएसए के अंदर एक नए प्रेसिडेंट आ जाते हैं डोनाल्ड ट्रंप। डोनाल्ड ट्रंप क्या करते हैं, यहाँ पर इस स्टेप को, जो ये बराक ओबामा साहब के थ्रू ये जो स्टेप उठाया जाता है, इसको क्रिटिसाइज करते हैं और उसके बाद बोलते हैं कि ईरान ये ईरान के ऊपर एक तरीके ईरान के साथ ये डील करने की ज़रूरत ही नहीं है और इस डील से बाहर निकाल देते हैं यूएसए को। जैसे यूएसए बाहर निकला, यूएसए को बाहर निकालने के बाद क्या कर दिया, ईरान के ऊपर वापस से सैंक्शंस को लगा दिया गया, वापस से ईरान के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लग चुकते होते हैं, ठीक है। तो ईरान वापस से परेशानी में आ चुका होता है। अब इससे क्या होता है, काफ़ी मतलब जो डील है बिल्कुल बेकार हो जाती है। अब 2018-19 इसी प्रकार से डील चलती है, बिल्कुल बेकार हो जाती है। देन उसके बाद जो बाइडन आते हैं, जो बाइडन की प्रेसिडेंसी आती है, तो जो बाइडन यहाँ पर अब कोशिश ये ही कर रहे हैं कि ईरान के साथ जो हमारे रिलेशंस हैं वो अच्छे हो जाएं और ईरान के साथ जो ये डील की गई थी बहुत पहले 2015 में, उस डील को वापस से रिवाइव किया जाए। ये यहाँ पर जो बाइडन का पूरा का पूरा आज के टाइम पर फोकस है। इनफैक्ट जो बाइडन का क्या बहुत सारी कंट्रीज का यही फोकस है। तो इसको लेकर चर्चा अभी नवंबर में होने वाली है। 29 नवंबर 2021 को यहाँ पर बातचीत चलेगी वियना के अंदर और मेन फोकस ये रहेगा कि हम लोग इस डील को वापस से रिवाइव करें और ईरान को वापस से कहें कि आप लोग यूरेनियम का एनरिचमेंट ना करो और आपके ऊपर से सैंक्शंस को हटा दिया जाएगा। ये यहाँ पर कॉन्सेप्ट रखा गया। आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है और एनवायरनमेंट आता है जीएस पेपर 3 के अंदर। बात की गई है आज के टाइम पर जो लेपर्ड का खत्म होने का रिस्क है वो काफी ज्यादा बढ़ चुका है। लेपर्ड हो सकता है आने वाले टाइम पर एक्सटिंक्ट हो जाए, खत्म हो जाए। Indian Express का ये आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा। एक स्टडी ने यहाँ पर पब्लिश किया है और एक स्टडी के अंदर बताया गया जो लेपर्ड है आज के टाइम पर 83% तक रिस्क फेस कर रहा है नॉर्थ इंडिया के अंदर, ये खत्म हो सकता है किसी वजह से, रोड किल की वजह से, या फिर आज के टाइम पर रोड का जो कंस्ट्रक्शन वगैरह बहुत ज़्यादा हो रहा है, इसकी वजह से आज के टाइम पर काफ़ी ज़्यादा खतरा है इन लेपर्ड्स को। नाउ जो ये लेपर्ड की पॉपुलेशन है नॉर्थ इंडिया के अंदर, ये काफ़ी ज़्यादा रिस्क पर पहुंच चुकी है, खासकर नॉर्थ इंडिया वाले एरिया के अंदर ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। और आने वाले टाइम पर, आने वाले 50 सालों के अंदर ये लेपर्ड्स पूरी तरह से खत्म हो सकते हैं, ऐसी पॉसिबिलिटी देखने को मिल सकती है। यहाँ पर बताया गया जो लेपर्ड है, लेपर्ड आपको देखने को मिलेगा। और उसके बाद यहाँ पर और भी बहुत सारे जानवर जो कि आज के टाइम पर लेपर्ड के साथ खतरे में पहुंच, पहुंच चुके हैं। कौन कौन से हैं? लेपर्ड के अलावा क्या है, लॉयन टेल्ड मैकाओ, उसके बाद दूसरा है स्लॉथ बियर। तो ये भी बहुत सारे जानवर हैं जो कि आज के टाइम पर ये लोग भी काफ़ी खतरे में देखने को मिलते हैं। आने वाले टाइम पर इनकी प्रजाति भी खत्म हो सकती है। नाउ जो स्टडी है, स्टडी ने बताया सबसे ज़्यादा अटेंशन लिया है कहाँ कहाँ पर, साउथ ईस्ट एशिया के अंदर, ठीक है, भारत वाले एरिया में भी अटेंशन लिया, साथ ही साथ यहाँ पर सब सहारन अफ्रीका के अंदर भी टेंशन की बात है। यहाँ पर आप देख पाओगे जो लेपर्ड है ना, ये जो ग्रीन वाला एरिया, ये अफ्रीका का पूरा कॉन्टिनेंट है। अब यहाँ पर जो ये ग्रीन वाला एरियाज आपको ये दिख रहा है पूरा का पूरा, ये सब सहारन अफ्रीका है। यहाँ पर लेपर्ड काफ़ी सारे हैं, तो इनको यहाँ पर भी काफ़ी खतरा है ऐसा बताया गया है। जिस प्रकार से डेवलपमेंट बढ़ रहा है और रोड्स का कंस्ट्रक्शन बढ़ रहा है, इसी वजह से यहाँ पर लेपर्ड की पॉपुलेशन हो सकती है खत्म।
नाउ अब हम लोग लेपर्ड के बारे में पढ़ेंगे। प्रीलिम्स में आपसे क्वेश्चन बन सकता है। लेपर्ड को, लेपर्ड का इसका साइंटिफिक नेम क्या है? इसका साइंटिफिक नेम है पैंथेरा पार्डस, इसका नाम ध्यान रखना। जो ये लेपर्ड है इसको हम लोग एक बिग कैट भी बोलते हैं, ठीक है। बिग कैट के साथ साथ यहाँ पर आप कह सकते हो कि और भी नाम दिए जाते हैं, लेकिन यहाँ पर आप इसको एक तरीके से आप ध्यान रख सकते हो, बिग कैट भी बोला जा सकता है, ठीक है। नाउ ये जो पैंथेरा है बेसिकली पैंथेरा एक पूरी की पूरी जीनस है और इसके अंदर आपको बहुत सारे और भी यहाँ पर जानवर देखने को मिलते हैं। लेकिन लेपर्ड के अंदर खास बात यह है क्या कि ये बहुत सारी जो हैबिटेट होता है अलग अलग जगह पर भी रह सकता है। ये खास बात यहाँ पर लेपर्ड के अंदर देखने को मिलती है। प्लस उसके बाद ये खाता क्या है, चीतल, होग डियर, वाइल्ड बोर, तो ऐसे यहाँ पर ये छोटे छोटे जानवर्स को खाता है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद लेपर्ड की एक और कैटेगरी होती है जिसको हम लोग बोलते हैं मेलेनिस्टिक। अब ये मेलेनिस्टिक लेपर्ड क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहली बात आपको समझना होगा मेलेनिज्म। मेलेनिज्म क्या है? एक तरीके से लेपर्ड्स के अंदर एक मेलेनिज्म होता है। इस, इससे क्या होता है, जो लेपर्ड की स्किन है वो बिल्कुल काली हो जाती है, बिल्कुल ब्लैक सी स्किन पड़ जाती है। देखो ये जो स्पॉट नहीं है, यहाँ पर ये स्पॉटेड वाला लेपर्ड है, दूसरा ये बिल्कुल ब्लैक स्किन आपको देखने को मिलेगी, ये भी एक लेपर्ड है। लेकिन ये जो ब्लैक वाला है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं ब्लैक पैंथर, ठीक है। जो मेलेनिस्टिक लेपर्ड होता है इसको हम लोग ब्लैक पैंथर भी बोलते हैं, इसके बारे में ध्यान रखना है। ब्लैक पैंथर के अलावा इसको जैगुआर भी बोला जाता है। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब लेपर्ड की पॉपुलेशन भारत के अंदर कहां पर रुकती है इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो कुछ रिपोर्ट्स यहां पर यह बताती हैं कि लेपर्ड की जो पॉपुलेशन है भारत के अंदर 2018 के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें, एक रिपोर्ट बताती है कि लगभग बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुई है। साल 2014 के अंदर लेपर्ड की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा कम हुआ करती थी, लगभग 8000 के आसपास जो है ये साल 2014 के अंदर ये पॉपुलेशन हुआ करती थी। लेकिन जब साल 2018 के अंदर स्टडी पब्लिश हुई है तो उसने बताया कि ये लगभग ऑलमोस्ट अप्रॉक्स थर्टी के के आसपास, सॉरी थर्टीन के के आसपास, तेरह हज़ार के आसपास ये पॉपुलेशन हो चुकी थी। तो पॉपुलेशन काफ़ी इंक्रीज हुई है। आज के टाइम पर लेपर्ड की सबसे ज़्यादा प्रजातियां कहां पर देखने को मिलेंगी? मध्य प्रदेश के अंदर टॉप पर है। मध्य प्रदेश के अंदर लगभग 3421 लेपर्ड्स आपको देखने को मिलेंगे। देन उसके बाद कर्नाटका हो गया, यहाँ पर भी एटीन हंड्रेड के आसपास आपको लेपर्ड्स देखने को मिलेंगे। देन महाराष्ट्र हो गया, यहाँ पर भी 1700 के आसपास लेपर्ड्स देखने को मिलेंगे। आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। एक छोटा सा आर्टिकल था, इंपॉर्टेंट था। नेक्स्ट आर्टिकल भी एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। बात की गई है इंडियन फ्लैपशेल टर्टल्स के बारे में। यहाँ पर क्या हुआ है, ये न्यूज़ में क्यों था, पहले भी हम इसको डिस्कस करेंगे। तो हाल ही में बहुत सारे जो फॉरेस्ट ऑफिशियल्स हैं ओडिशा से, इन्होंने यहाँ पर लगभग 40 इंडियन फ्लैपशेल टर्टल्स को देखा है। यहाँ पर एक तरीके से इनकी स्मगलिंग वगैरह हो रही थी, तो यहाँ पर इनको पकड़ा गया। नाउ इसी वजह से इन टर्टल्स के बारे में पढ़ेंगे क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। तो इंडियन फ्लैपशेल टर्टल की बात करें तो बेसिकली एक फ्रेश वाटर स्पीशी टर्टल है। ये जो कछुआ है ये साफ पानी में रहना पसंद करता है, ठीक है। और बहुत छोटा सा आपका इसका साइज देखने को मिलेगा, 350 मिलीमीटर्स के आसपास की इसकी लेंथ देखने को मिलती है। नाउ क्वेश्चन ये है इसका साइंटिफिक नेम क्या है। साइंटिफिक नेम बहुत इंपॉर्टेंट है, पहले बहुत सारे क्वेश्चन साइंटिफिक नेम के ऊपर पूछे गए हैं। तो यहाँ पर जो इंडियन फ्लैपशेल टर्टल है इसका साइंटिफिक नेम है लिसेमस पेंक्टेका, पेंक्टेटा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद कहाँ पर पाया जाता है ये, तो ये जो टर्टल है बेसिकली ये पाकिस्तान, इंडिया, श्रीलंका, नेपाल, बांग्लादेश के अंदर पाया जाता है। इंडस, गंगा और ये इन्हीं ड्रेनेज के अंदर ये देखने को मिलता है।
म्यांमार में भी पाया जाता है। म्यांमार में जो एरावड़ी सालविन रिवर्स है वहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद कहाँ पे रहना पसंद करता है, तो इरिगेशन कैनाल्स हो गए, पॉन्ड हो गया, झील हो गई, टैंक्स हो गए, यहाँ पर लेना ज़्यादा पसंद करता है ये जो टर्टल है। तो इसके बारे में आप लोग एक आइडिया रख सकते हो। देन उसके बाद आज इसके टाइम पर इसको खतरा क्या है, देखो खतरा बहुत ज़्यादा है, स्मगलिंग हो जाती है, कभी-कभी मार दिया जाता है, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है, इसको मीट की तरह इस्तेमाल किया जाता है, बहुत सारे लोग मीट के तौर पर खाते हैं इसको, ठीक है, फिशिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं इसका, या फिर मेडिसिन के तौर पर भी टर्टल्स का इस्तेमाल होता है। इसकी वजह से इनको जान, इनकी जान को काफ़ी ज़्यादा खतरा है, ठीक है। इस वजह से यहाँ पर इनका शिकार भी किया जाता है और आज के टाइम पर बहुत सारे टर्टल्स खत्म भी होते हुए नजर आते हैं। उसके बाद क्वेश्चन यह है क्या हमारी सरकार कोई काम नहीं कर रही है टर्टल्स को बचाने के लिए? तो बहुत सारे काम किए जा रहे हैं। सबसे पहला हम लोग स्टेप्स ले रहे हैं इनको प्रोटेक्शन देने के लिए। एक स्टेप है कुर्मा ऐप, आपको मालूम होगा एक कुर्मा ऐप पिछले साल ही लॉन्च किया गया था, ठीक है, इसको बनाया गया था और इसके अंदर लगभग जो टर्टल्स हैं इनकी 29 स्पीशीज़ को कवर किया गया, टॉर्टोइज को कवर किया गया था कि इन लोगों को हम लोग यहाँ पर ये क्या करेंगे, एक प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाएंगे। उसके बाद हम लोग world turtle day, turtle day को भी ऑब्जर्व करते हैं, इसके बारे में ध्यान रखना है। तो वर्ल्ड टर्टल डे जो ऑब्जर्व होता है वो हर साल 23 मई को ऑब्जर्व किया जाता है और यहाँ पर एक जागरूकता फैलाई जाती है कि टर्टल आज के टाइम पर काफ़ी खतरे में है, इनको बचाना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। आगे बढ़ते हैं आज के लास्ट आर्टिकल की तरफ। लास्ट आर्टिकल हिस्ट्री के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। हिस्ट्री क्या कह सकते हो आप, अवार्ड्स एंड ऑनर्स के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। हमारे सिलेबस में एक टॉपिक भी है अवार्ड्स को लेकर। यहाँ पे बात की गई है 2020 के पद्म अवार्ड्स को लेकर। तो हाल ही में जो हमारे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हैं, इन्होंने पद्म अवार्ड्स को प्रेजेंट किया है लगभग 119 रिसिपिएंट्स को। 119 लोग हैं जिनको ये अवार्ड्स दिया जा रहा है साल 2020 के लिए। ये आपको ध्यान रखना है, ये आर्टिकल Indian Express से लिया गया है। नाउ इस लिस्ट के अंदर लगभग आप कह सकते हो जो ये पद्म अवार्ड्स हैं, इसमें 7 पद्म विभूषण है, 10 पद्म भूषण है और 102 पद्मश्री है। टॉप पर कौन सा आता है, अगर हम इसकी हायरार्की या फिर चेन देखें, टॉप पर जो आता है वो आता है पद्म विभूषण, और फिर उसके बाद इसके बाद आता है पद्म भूषण, और फिर थर्ड नंबर पर आता है पद्मश्री। ये आपको इसके बारे में ध्यान रखना है, ठीक है। अगर हम बात करें जो पद्म अवार्ड से बेसिकली इसको हर साल अनाउंस मतलब अनाउंस किया जाता है रिपब्लिक डे पर 26 जनवरी के आसपास, और इसको मतलब पहली बार बनाया गया था 1954 में। तो 1954 में यहाँ पर इन अवार्ड्स को बनाया गया, इन अवार्ड्स को लाया गया है। देन उसके बाद एक हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है, यहाँ पर लोगों को ये अवार्ड से सम्मानित किया जाता है जिन लोगों ने एक एक्सेप्शनल काम किया है, कुछ हटके काम किया है, हमारे कंट्री के लिए कॉन्ट्रीब्यूट काफ़ी बेहतरीन तरीके से किया है, उनको ये अवार्ड दिया जाता है। अब इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? मेन ऑब्जेक्टिव तो यही है कि हम लोग लोगों की अचीवमेंट्स को रिकग्नाइज करें, लोगों ने क्या प्राप्त किया है, कंट्री के लिए क्या करके दिखाया है, उसको हम लोग दुनिया भर को बताएं, ठीक है। तो उसकी वजह से यहाँ पर ये दिया जाता है। अब जो कैटेगरीज होती हैं वो अलग-अलग होती हैं। अवार्ड की 3 कैटेगरीज है, जैसे मैंने आपको बता दिया। टॉप नंबर पर पद्म विभूषण, पद्म विभूषण अवार्ड दिया जाता है उन लोगों के लिए जो कि एक्सेप्शनल काम किए हैं, मतलब कि कुछ हटकर दुनिया, मतलब भारत में जितने भी लोग हैं, जितने भी लोग हैं उन सबसे हटकर कुछ काम किया हुआ है, लोगों को काफ़ी हद तक इंस्पायर किया हुआ है, उनको पद्म विभूषण दिया जाता है। उसके बाद पद्म भूषण आता है, अगेन ये भी ऐसा ही यहाँ पर कैटेगरी देखने को मिलती है। फिर उसके बाद पद्मश्री आता है, इन लोगों का भी काम ऐसा ही है जो कि बिल्कुल अलग है, ठीक है, तो आप लोग ध्यान रख सकते हो। लेकिन जो इसमें से पद्म विभूषण है वो बिल्कुल हाईएस्ट अवार्ड माना जाता है, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। Now question यह है कि कौन कौन से लोग हैं जिनको ये अवार्ड मिलता है, ठीक है, तो अवार्ड यहाँ पर कौन कौन सी कैटेगरी के अंदर दिया जाता है, बेसिकली यहाँ पर क्वेश्चन बनता है कौन कौन सी फील्ड में दिया जाता है। तो art, social work, public affair, science, engineering, trade, industry, medicine, literature, education, sports, civil service, etcetera etcetera, सभी जगह पर मतलब हर एक फील्ड के अंदर ये अवार्ड दिया जाता है, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन है कि सर एलिजिबिलिटी क्या है, कोई एज वगैरह है क्या? बिल्कुल नहीं, यहाँ पर कोई भी एलिजिबिलिटी नहीं है, कोई भेदभाव नहीं होता है। हर एक व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति हो, कोई कास्ट का भेदभाव नहीं है, कोई रिलीजन का भेदभाव नहीं है, कुछ भी किसी भी चीज़ का डिस्क्रिमिनेशन नहीं है। हर एक व्यक्ति एलिजिबल होता है जिसने काफ़ी बेहतरीन काम किया है, वो एलिजिबल है इस अवार्ड से सम्मानित होने के लिए, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। Now question ये है लोगों को सेलेक्ट कैसे किया जाता है? सेलेक्ट करने के लिए कमेटी बनाई जाती है जिसको हम लोग बोलते हैं पद्म अवार्ड्स कमेटी। जो ये कमेटी है बेसिकली इसको बनाई जाती है किसके रिकमेंडेशन पर, तो यहाँ पर एक हमारे प्राइम मिनिस्टर है, प्राइम मिनिस्टर जो है हर साल इस कमेटी को कॉन्स्टिट्यूट करते हैं, इस कमेटी को बनाते हैं हर साल, तो ध्यान रखना है, ठीक है। पद्म अवार्ड कमेटी को कौन बनाता है? हमारे प्राइम मिनिस्टर बनाते हैं। Now last में क्या है कि जो हमारे प्रेसिडेंट हैं, पहले क्या होता है, देखो ये चुन लिया गया लोगों को, सेलेक्ट कर लिया गया लोगों को, सेलेक्ट करने के बाद अब क्या उनको अवार्ड देने की बारी आई है। अब जो अवार्ड देगा वो कौन देगा, वो हमारे प्रेसिडेंट देते हैं, तो इसके बारे में ध्यान रखना है। फाइनली जो अवार्ड प्रस्तुत किया जाता है वो हमारे प्रेसिडेंट के थ्रू किया जाता है, ये आप इसके बारे में आइडिया रख सकते हो। I hope आपको सभी आर्टिकल्स अच्छे से क्लियर हो चुके हैं। नाउ यहाँ पर हम लोग देखेंगे क्विज को और इसको आपको सॉल्व करना है, पता चलेगा कि आपने कितने अच्छे से इसको सुना है, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन, जो हमारे संविधान का छठा शेड्यूल है, यहाँ पर ट्राइबल एरियाज को, जो ट्राइबल एरियाज खासकर कौन-कौन से राज्य हैं जहाँ पर इनको प्रोटेक्शन दी गई है, इनको अपने खुद का ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के लिए इजाज़त दी गई है, ठीक है। तो उन स्टेट्स के नाम बताना है, मैंने भी आपको पहले आर्टिकल में बताया था। Then उसके बाद रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ये जो प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन के फ्रेमवर्क्स हैं इसको इंट्रोड्यूस किया था सबसे पहली बार कौन से साल में, नीचे कमेंट सेक्शन में बताना। साल 2015 में ईरान ने एक न्यूक्लियर डील साइन करी थी पी फाइव प्लस वन के साथ, ठीक है। तो ये पी फाइव प्लस वन के अंदर ये छह कंट्रीज कौन कौन सी है, नीचे कमेंट सेक्शन में आपको नाम बताना है। लेपर्ड के बारे में भी हमने डिस्कशन किया है। लेपर्ड अलग अलग प्रकार के होते हैं, अलग अलग नाम से जाना जाता है। एक मेलेनिस्टिक लेपर्ड होता है, मेलेनिस्टिक लेपर्ड को हम लोग कुछ और ही बोलते हैं जिसका कलर मतलब <laughs> मतलब बताने ही वाला था, चलो कोई बात नहीं, आप इसके बारे में आंसर देना। Then उसके बाद यहाँ पर है वर्ल्ड टर्टल डे के बारे में। जो वर्ल्ड टर्टल डे है इसको हम लोग ऑब्जर्व करते हैं हर साल, कौन सी तारीख को नीचे कमेंट सेक्शन में बताना है। Then उसके बाद जो अवार्ड्स हैं, बेसिकली बात की जा रही है पद्म अवार्ड्स के बारे में। तो पद्म अवार्ड्स जब दिया जाता है तो उसके लिए एक कमेटी बनाई जाती है, उस कमेटी को कौन बनाता है नीचे कमेंट सेक्शन में आपको उन व्यक्ति का नाम लिखना है, ठीक है, मतलब उस पद का नाम लिखना है। तो इसके बारे में आपको बताना है। I hope आपने सारे आर्टिकल्स अच्छे से सुने हैं और इनका आंसर आप अच्छे से दे पाओगे। आंसर बेसिकली मैंने ये आंसर की प्रोवाइड करवा दी है, लेकिन इसको देखना बिल्कुल मत, ठीक है। तो ये सारे आर्टिकल आज हमने डिस्कस किए हैं, एक रिकैप यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। हमने यहाँ पर डिस्कस किया खासी इनहेरिटेंस ऑफ प्रॉपर्टी बिल को लेकर, ट्राइब्स को लेकर चर्चा करी है। देन उसके बाद पीसीए फ्रेमवर्क को डिस्कस किया हमने कि जो आरबीआई के पीसीए फ्रेमवर्क क्या होते हैं, इससे कैसे बैंक को हम लोग प्रोटेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद हमने यूरेनियम के बारे में डिस्कशन किया, न्यूक्लियर डील के बारे में डिस्कशन किया। उसके बाद हमने डिस्कशन किया लेपर्ड आज के टाइम पर काफ़ी खतरे में है। देन उसके बाद हमने एक टर्टल के बारे में डिस्कशन किया है। देन उसके बाद यहाँ पर पद्म अवार्ड्स के बारे में डिस्कशन किया है। तो ये एक रिकैप भी हमने ले लिया। नाउ इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।